Hello everyone, welcome back to my channel Shailja'sfamily. Hope you all are doing well. So friends, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी wedding guest makeup look 2021। जैसे कि ये दिसंबर uh, का मंथ चल रहा है, साल का लास्ट मंथ है और ये wedding सीजन है। सो इस टाइम पे हम ये वेडिंग लुक क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप कोई guest makeup look क्रिएट करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इस लुक को क्रिएट कर सकते हो। सो इसके लिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले अपने फेस पे टोनर अप्लाई किया है। देन मैं अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे मॉइस्चराइज़र, क्योंकि makeup से पहले हमें अपने फेस को अच्छे से हाइड्रेट कर देना चाहिए, नरिश करना चाहिए और इससे क्या होता है कि हमारी स्किन पे एक हेल्दी सा ग्लो नज़र आता है। फिर मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने का एक बेनिफिट ये भी होता है, मतलब स्किन केयर अप्लाई करने का एक बेनिफिट ये भी होता है कि इससे क्या होता है कि हम जो भी बेस अपने फेस पे अप्लाई करेंगे, जो भी makeup अपने फेस पे अप्लाई करेंगे, वो बिल्कुल भी कैकी या फ्लैकीनेस नहीं आती है उसमें, वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है। सो आप डेफिनेटली अपना स्किन केयर रूटीन जो है वो काफ़ी अच्छे से किया करो। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अप्लाई करने वाली हूँ ब्लू हेवन का प्राइमर। ये मेरा one of the best primer है। इससे क्या होता है कि हमारे ओपन पोर्स जितने भी होते हैं वो ब्लर आउट हो जाते हैं और हमें एक स्मूथ बेस मिल जाता है आगे का makeup अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ फिट मी फाउंडेशन। मेरा शेड है यहाँ पे 128, तो मैं इसे इस तरीके से डॉट डॉट करते हुए अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर दूँगी। एंड कुछ इस तरीके के वेट ब्यूटी ब्लेंडर के साथ मैं इसे ब्लेंड करूँगी। हमें डैप डैप करते हुए अपने फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड करना है। हमें अच्छे से टाइम लेते हुए अपने फाउंडेशन को ब्लेंड करना है, क्योंकि जितने अच्छे से हमारा फाउंडेशन ब्लेंड होगा उतनी ज़्यादा ब्राइटनेस हमारे फेस पे मिलती है हमें देखने को। तो एक मतलब ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करने का बेनिफिट एक ये भी होता है कि इससे हमारे फेस में एक मतलब Natural, कुछ ऐसा नहीं लगता कि हमने ओवर अपने फेस पे कुछ पोत लिया है, मतलब एक Natural सी फिनिश आती है ब्यूटी ब्लेंडर से, मुझे ऐसा लगता है personally compare to brush. Next मैं यहाँ पे अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ कंसीलर। कंसीलर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मेबेलिन फिट मी का कंसीलर। ये भी काफ़ी अच्छा कंसीलर है, अंडर 300 हमें इजीली अवेलेबल हो जाता है। ठीक है, मैं अपने अंडर आई एरिया में एंड जितने भी मेरे हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं मैं उन जगहों पे अच्छे से कंसीलर को अप्लाई कर दूँगी। कंसीलर अप्लाई करने से क्या होता है कि हमारे जो हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं वो और भी ज़्यादा इन्हेंस होते हैं। एंड जो हमारा अनइवन स्किन टोन होता है, लाइक जितने भी हमें dark circles and pigmentations, blemishes वगैरह की प्रॉब्लम होती है वो ईजिली हाइड हो जाती है। वैसे जिन लोगों को डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है वो लोग पहले जो है कि ऑरेंज कलर करेक्टर का यूज़ करें।
देन कोई भी कंसीलर अप्लाई करें। अब मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे makeup फिक्सर यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का। इससे क्या होगा कि जो जितना भी फाउंडेशन एंड कंसीलर वगैरह हमने अप्लाई किया है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। वैसे अब मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ब्लू ब्लू हेवन का ट्रांसलूसेंट पाउडर। तो हम जितना भी मतलब लिक्विडी फॉर्म में मतलब जो भी चीज़ें अपने फेस पे या क्रीम बेस जितनी भी चीज़ें अपने फेस पे अप्लाई करते हैं लाइक फाउंडेशन, कंसीलर वगैरह, उन सबको सेट करने के लिए हम कॉम्पैक्ट का यूज़ करते हैं। तो आप कॉम्पैक्ट या ट्रांसलूसेंट पाउडर कोई सा भी चीज़ यूज़ कर सकते हो। उसे इस तरीके के फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से हमें अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना होता है। इससे क्या होता है कि क्रीज बिल्ड नहीं होती है एंड हमारा जितना भी makeup होता है अच्छे से सेट हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बारी आती है आईब्रोज़ की। तो आईब्रो को फिल इन करने के लिए मैं यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड की आईब्रो किट जो है उसका यूज़ कर रही हूँ। इसमें हमें किस तरीके का एक स्मॉल सा ब्रश मिलता है जिसमें हमें एक साइड स्पूली दी हुई होती है एंड दूसरी साइड पे हमें एक एंगुलर ब्रश दिया हुआ होता है। सबसे पहले तो मैंने स्पूली की हेल्प से अच्छे से अपने आईब्रोज़ की हेयर को कॉम किया है। देन स्पूली की हेल्प से मैं मिडिल से थोड़ा थोड़ा कलर लेते हुए अपनी आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर लूँगी। डार्क ब्राउन शेड मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है। एक्चुअली मेरी ब्राउज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट हैं एंड अच्छे से शेप में भी नहीं थी इस टाइम, तो दैट्स वाई तो आप देख सकते हो। नेक्स्ट मैं अपनी दूसरी आईब्रोज़ को भी कुछ इसी तरीके से फिल इन कर लूँगी। आपको जो है कि स्टार्टिंग से कलर फिल नहीं करना है क्योंकि इससे हमारी आईब्रोज़ जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा आर्टिफिशियल लगती हैं। हमें धीरे धीरे कलर डिपॉजिट करते जाना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अगेन वही मेबेलिन का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ अपनी आईब्रोज़ को अच्छे से साफ दिखाने के लिए एंड अपनी आईलिड्स पे भी मैं कंप्लीट कंसीलर यूज़ कर लूँगी। इससे क्या होता है कि जो मेरे आईलिड की जितनी भी अनइवन स्किन है वो भी इवन हो जाएगी एंड मुझे एक अच्छा सा बेस मिल जाएगा आगे का आई शेडो वगैरह अप्लाई करने के लिए। क्योंकि अगर हम आई शेडो अप्लाई करने से पहले अपने आईलिड्स पे कंसीलर अप्लाई कर दें तो इससे हम जितने भी आई शेडो के कलर अपने आईलिड्स पे अप्लाई करते हैं वो अच्छे से पॉपअप होकर हमें नज़र आते हैं। एंड कंसीलर अप्लाई करने के बाद हम उसे सेट करने के लिए अगेन ट्रांसलूसेंट पाउडर का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का आई शेडो पैलेट, जिसमें से कि मैंने बिल्कुल एक लाइट पीची सा शेड लेके अपनी क्रीज लाइन को बिल्डअप कर रही हूँ। आप देख सकते हो कि मैं इसे अच्छे से अपनी क्रीज लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ। दूसरी आईज पे भी मैं इसी तरीके से अप्लाई कर दूँगी।
देन मैं इसी ब्रश की हेल्प से इस कलर को अपनी लोअर लेस लाइन के क्लोज क्लोज अप्लाई करूँगी, क्योंकि इससे आइज़ का काफ़ी अच्छा सा लुक हमें मिल जाता है। इसी लोअर लेस लाइन के क्लोज क्लोज एकदम स्मच करके हमें अप्लाई करना होता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का लिक्विड ग्लिटर आई शेडो। ये बहुत ही अच्छी बहुत ही अच्छा आई शेडो, ये शैम्पेन कलर मैंने यहाँ पे लिया है और मैं उसे कुछ इस तरीके के एप्लीकेटर के हेल्प एप्लीकेटर की हेल्प से अप्लाई कर दूँगी, जिससे कि इसे अप्लाई करना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है। जिन लोगों को आई शेडो अप्लाई करने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है वो लोग डेफिनेटली इसे यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है और बहुत ही जल्दी अप्लाई हो जाता है और क्विक ड्राई फार्मूला है इसका, बहुत ही जल्दी ये ड्राई हो जाता है। कितना अच्छा शेड है आप देख सकते हो। इसी तरीके से मैं दूसरी आइज़ पे भी अप्लाई कर दूँगी। अगर आपको काफ़ी जल्दी जल्दी में कहीं जाना है या कुछ भी है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हमें जिस तरीके की लिक्विड लिपस्टिक में हमें एप्लीकेटर मिलता है उसी तरीके का एक छोटू सा एप्लीकेटर हमें इसमें मिल जाता है। स्विस ब्यूटी की लिक्विड ग्लिटर आई शेडो में काफ़ी सारे शेड अवेलेबल है, सो आप लोग को देख सकते हो। अब मैं अपनी आईज़ को साइड से क्लीन कर लूँगी इस तरीके से, जितना भी एक्स्ट्रा फॉल आउट वगैरह हुआ है उसे इस तरीके के वेट वाइप की हेल्प से हम क्लीन कर लेंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का स्केच आईलाइनर, जिससे कि मैं बहुत ही थोड़ा थोड़ा अप्लाई करके विंग्ड आईलाइनर क्रिएट करूँगी। आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से आई शेडो को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि दोनों के एजेस जो है वो आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाए एंड एक क्लीन लुक हमें मिले। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ एल ए एल ए एटीन की काजल। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी काजल है, जेट ब्लैक फार्मूले के साथ हमें मिलता है, बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है और आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा पिगमेंटेशन है इसकी गाइज। तो मैं अपने लोअर वाटर लाइन में काजल को अच्छे से अप्लाई कर दूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कलोसल का मस्कारा। ये काफ़ी अच्छा मस्कारा है, एकदम से हमारी आई लेसेस को ये वॉल्यूम प्रोवाइड कर देता है। तो हम अच्छे से अपने अपर लेसेस को और लोअर लेस को कोट कर लेंगे इससे।
जिन लोगों को फॉल्स आई लगाने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है लाइक मी, वो अच्छे से अपनी आई को कोट करा करे ताकि हमारे आई को अच्छा सा वॉल्यूम मिल जाए। देन मैं यहाँ पे सॉरी makeup फिक्सर से अच्छे से अपने makeup को सेट कर लूँगी। एक नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लशर। ब्लशर भी हम इसी तरीके के फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वादी का लिप बाम, क्योंकि ये सारा makeup अप्लाई करने के बाद हमारे लिप्स जो है कि वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। एंड लिपस्टिक अप्लाई करने से पहले हमें अपने लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लेना चाहिए, नरिश कर लेना चाहिए।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ शुगर का कंटूर पाउडर, जिसमें कि मेरा शेड है zero two woody wonder. And contour करने से क्या होता है कि हमारे फेस को एक अच्छा सा शेप मिल जाता है, अच्छी सी एक शेडो प्रोवाइड हो जाती है हमारे फेस पे, जितना भी नेचुरल डायमेंशन होता है मिल जाता है।
कि इससे हमारे फेस को एक अच्छा सा डायमेंशन मिल जाता है। मतलब जितना भी फाउंडेशन कंसीलर वगैरह हम फेस पे अप्लाई करते हैं उसके बाद क्या होता है कि हमारा फेस जो है बहुत ही ज़्यादा फ्लैट हो जाता है। एंड कंटूर अप्लाई करने के बाद हमारे फेस को एक शेडो प्रोवाइड हो जाती है, एक आ, मतलब डायमेंशन मिल जाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ हाइलाइटर। ये तो पूरे makeup की जान होती है हाइलाइटर, जिससे कि हमारे फेस पे एक ग्लो आता है। हम जब भी किसी का ग्लोई makeup देखते हैं तो सोचते हैं कि यार इसका फेस इतना ज़्यादा कैसे ब्राइट, वो सब हाइलाइटर का ही कमाल होता है। सो, हम अपने हाईलाइटेड पॉइंट्स पे हाइलाइटर को अच्छे से अप्लाई करेंगे। देन मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी
का लिप क्रियॉन जो है, जिसमें कि मेरा शेड है two two eight bold wine, तो ये शेड काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मोस्टली तब जब आप किसी ओकेजनली या मतलब किसी फंक्शन वगैरह को अटेंड कर रहे हो। सो या यहाँ पे मैं हूँ डन एंड अब मैं मिलती हूँ आप लोगों को अपने बालों को सेट करके।
उससे पहले मैंने यहाँ पे makeup फिक्सर यूज़ किया है। So yeah guys, this is my final and finish look. तो बताइए गाइज आपको ये लुक कैसा लगा। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो, मेरा आज का ये लुक पसंद आया हो। अगर आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा हो या वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो आपकी, कुछ भी पूछना हो आप लोगों को, तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं, या कोई भी सजेशन हो तो आप मुझे दे सकते हैं गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, टिल देन बाय। और इससे पहले गाइज अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर दें, क्योंकि इससे आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। एंड या गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, टिल देन बाय बाय।